नमस्कार दोस्तों, मैं Monica Agarwal आप लोगों का welcome करती हूँ भक्ति वंदना चैनल पे। मैं आप लोगों की spiritual guide and tarot card reader. तो आज हम बात करेंगे वास्तु टिप्स की किड्स बेडरूम के लिए, बच्चों के बेडरूम के लिए। बच्चों का बेडरूम किस तरह से होना चाहिए, क्योंकि कई लोग ये शिकायत करते हैं कि उनके बच्चों की हेल्थ ठीक नहीं है, या उनके बच्चों का पढ़ने में मन नहीं लग रहा, या वो उनकी बात नहीं मान रहे हैं और काफ़ी उग्र व्यवहार के हो गए हैं। देखिए, वास्तु का हमारी लाइफ में थर्टी परसेंट असर पड़ता है। तो अगर आपका बच्चों का बेडरूम सही डायरेक्शन में या सही तरीके से नहीं है तो ये चीज़ें होना लाजमी है। तो आप कम से कम एटलीस्ट उनका वास्तु तो करेक्ट कर ही सकते हैं। तो मैं बताती हूँ आपको कैसे आपने वास्तु करेक्ट करना है बच्चों के बेडरूम के लिए। बच्चों का जो बेडरूम है वो वेस्ट डायरेक्शन में होना चाहिए, नॉर्थ वेस्ट हो या फिर नॉर्थ ईस्ट हो या साउथ ईस्ट हो, लेकिन साउथ वेस्ट नहीं होना चाहिए, क्योंकि साउथ वेस्ट में अगर आप बच्चों का बेडरूम रखते हैं तो it is a disaster. उनका Concentration हिल जाएगा, वो पढ़ाई ठीक से नहीं कर पाएंगे और आपकी बात भी नहीं मानेंगे और उनका दिमाग पढ़ाई में ना लग के बाकी चीज़ों में लगेगा। तो बच्चों के लिए इन चीज़ों का ध्यान रखें कि जो बेडरूम हो उसके लिए आप चूज़ कर सकते हैं north north west direction, south east direction, north east direction, but south west में नहीं होना चाहिए बेडरूम। दूसरा ख्याल रखने वाली बात यह है कि बच्चे जब भी पढ़ाई कर रहे हैं तो वो नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ उनका फेस होना चाहिए। जैसे आपने जो कमरा है, कमरे का जो नॉर्थ डायरेक्शन है उस समय उनकी स्टडी टेबल होनी चाहिए और उनका डायरेक्शन मतलब प्लेसमेंट ऐसा होना चाहिए कि उनका जो मुंह है वो नॉर्थ की तरफ फेसिंग हो। तीसरा, जब आप बच्चे का बेडरूम रख रहे हैं वो साउथ वेस्ट में रखेंगे, यानी कि कमरे के साउथ वेस्ट में रखेंगे और बच्चे का जो सिर है वो साउथ डायरेक्शन में होना चाहिए। सिर बच्चे का साउथ की तरफ होना चाहिए और पैर दूसरी तरफ होने चाहिए, क्योंकि इससे क्या होता है कि बच्चा पीस ऑफ माइंड फील करता है, प्रेशर नहीं फील करता है, काम रहता है, उसकी एनर्जीज मेंटेन रहती हैं, पढ़ाई में ज़्यादा दिमाग चलता है उसका। बच्चे के बच्चे के जो रूम होता है उसमें कुछ आप ब्राइट एंड लाइट कलर का कॉम्बिनेशन कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा लाइट भी नहीं कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा ब्राइट भी नहीं करें, बहुत ज़्यादा डार्क रेड इस तरह के कलर्स ना करें। बच्चों के बेडरूम को कुछ सॉफ्ट टॉयज़ एंड कुछ टॉयज़ से डेकोरेट करें, वो बच्चों को थोड़ा एनर्जेटिक लगते हैं, पढ़ाई के बीच बीच में थोड़ा सा वो अच्छा फील करेंगे। उनकी जो बेडशीट्स होती हैं वो भी थोड़ा अगर आप चाहें तो कुछ कार्टून्स टाइप की बेडशीट बना सकते हैं, उनके रूम में कुछ आप डेकोरेशन कर सकते हैं, क्योंकि बच्चे को सबसे इम्पॉर्टेंट है कि वो उस रूम में कंफर्टेबल फील करे। अगर आपका बच्चा थोड़ा बड़ा है तो डेफिनेटली आप कार्टून वगैरह नहीं बनवा सकते, लेकिन उसकी पसंद के कुछ कलर्स के साथ या कुछ इस तरह से वाइब्रेंट आप बना सकते हैं कि उसको उस कमरे में रहना पसंद हो, उस कमरे में कंफर्टेबिलिटी पसंद हो। इन चीज़ों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपके बच्चे का पढ़ाई में Concentration बढ़ेगा, आपकी बात भी सुनेगा, अच्छे से वो व्यवहार भी करेगा और आप देखेंगे कि उसकी लाइफ में कितने सारे चेंजेस आ रहे हैं। धन्यवाद।